तो यह बहुत ही ज्यादा healthy drink है आप घर पे बना सकते हैं बहुत ही healthy होती है यह हड्डियों को मजबूत करती है और साथ में कमजोरी भी दूर होगा आपका इससे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है बाल भी गनी होते हैं और काले भी होते हैं साथ में साथ में इसको पीने से रोज अगर रेगुलर आप पीएंगे तो चेहरे पे चमक बलकरार रहेगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फुरा एंट तक जरूर देखिएगा तो आज हम बहुत ही हैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़़ा हैं जिससे ठकान दूर हो जाएगी कमजोरी दूर होगी इसासमें बहुत सारे इसके बेनिफिट है तो पूरा वीडियो को एंट तक जरूर देखिए अब जटपट ये बन के तयार हो जाता है वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ज्यादा ज्यादा सेयर करिए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम ले लिए हैं गूंद का तीरा और इसकी तासीर घर्मियों में मतलब ठंडी होती है तो आप जरूर पीजिएगा, सरी में ठंडक बनी रहेगी यह बहुत ही ज़्यादा, इसकी बेनेफिट बहुत ही ज़्यादा है तो आप जरूर गर्मी में पीजिए इसका ड्रिंक तो यह हम गूंद के तीरा ले लिए हैं इसको थोड़े से मातरा में बिगोएंगे तो यह फूल के ज़्यादा हो जाएगा इसको दो घंटे विगोने हैं उसके बाद इसको दूद के साथ भी आप ले सकते हैं या फिर पानी के साथ भी नॉर्मली या फिर इसका नीमू पानी सी गंजी भी बना के पी सकते हैं जैसा कि हम बनाने जा रहे हैं आप वीडियो को पुरा हैं तक जिए गा तो इसको फिज Selbst reactive सब्रें सब्रें हैं तो यहां हमने लिए एक गिलास उसमें डाल देंगे सबजा से साथ में हम एड़ करेंगे इसमें गूंद का तीरा जो हम भीगो के रखे थे वो डाल देंगे इसकी तासीर बहुत ज़्यादा थंडी होती है तो आप जरूर पीजिये इसका ड्रिंग साथ में हम एक चमच डाले बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनके तैयार हो गया इसको अच्छे से मिला लेंगे और यह पी लीजिए रोज आप पीएंगे न रेगुलर तो बालों के लिए भी काफी ज़्यादा यह फायदे मन्त होता है साथ में चेहरे में चमक बनी रहेगी इसके बहुत सारे वेनिफ